उस केस को दायर करने से पहले आपको किस तरह से होमवर्क कर लेना होगा और कौन-कौन से सबूत ऐसे हैं जिन पर आपको पहले से ही विचार विमर्श करके अपने केस को मजबूत बनाने के लिए तैयार कर लेना होगा। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मुझसे एक बात बार-बार पूछा करते हैं कि कोर्ट में अपने केस को साबित करने के लिए बहुत सारी गवाही की ज़रूरत होती है, तो गवाही में किन-किन चीज़ों को कैसे हम तैयार कर सकते हैं कोर्ट में केस दायर करने से पहले, या अगर हम पर किसी ने केस दायर कर दिया है तो उसमें अपने आप को बचाव करने के लिए। जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ विस्तार से चर्चा करने वाली हूँ कि अगर आप कोर्ट में केस दायर करने की तैयारी कर रहे हैं या आप पर किसी ने केस फाइल कर दिया है तो आप अपने बचाव में किस तरह से और कौन-कौन से सबूतों को पेश कर सकते हैं। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate. अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अगर हम बात करें कि किसी पत्नी के साथ उसके पति ने ढेर सारा अत्याचार किया है और उन अत्याचारों के चलते हुए वो कोर्ट में केस दायर करने जा रही हैं, तो उस केस को दायर करने से पहले उनको किन-किन सबूतों को इकट्ठा कर लेना होगा, कैसे उन सबूतों को तैयार करके रखना होगा ताकि उसका केस मजबूत बन सके। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आपके पति ने जब आपके ऊपर अत्याचार किया और आप अपने मायके में जब वापस आ गई, तो आने के बाद आपके पास जो पहला evidence इकट्ठा करने का समय आएगा वो रहेगा कि आप जब भी अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने और परिजनों के साथ जब बातचीत कर रहे हैं तो उस समय आपको वो सारी की सारी जो अत्याचार हैं जो आपके पति ने आपके साथ किए हैं, उनको कोशिश करें कि आप टेलीफोन के माध्यम से उन रिश्तेदारों तक पहुंचाएं। इन टेलीफोन की जो रिकॉर्डिंग्स हैं इनको आप समय आने पर कोर्ट में पेश कर सकते हैं। इसी तरह से जब आपकी और दूसरे पक्ष के बीच में पंचायतें चलती हैं, जिसे कहते हैं ना समझौते के के लिए ढेर सारी कोशिशें जब की जाती हैं, तो बहुत सारी बैठकें हुआ करती हैं दोनों पक्षों के बीच में।
यहाँ पर पति पक्ष भी और पत्नी पक्ष भी जो जो उनके साथ गलत हुआ है उसको निकाल करके बाहर लाने की कोशिश किया करते हैं। और ये जो बैठकें हैं या ये जो पंचायतें हैं, इनको एक वीडियो के माध्यम से आपको रिकॉर्ड कर लेना चाहिए ताकि समय आने पर आप कोर्ट को ये सबूत पेश करें कि जिस वजह से ज़्यादातर लांछन लगा करते हैं, चाहे वो पति है या पत्नी है, कि कोर्ट में आने से पहले आपने कोई भी अपनी तरफ से स्टेप नहीं उठाया। तो ये जो वीडियो होगा, इस वीडियो के माध्यम से ये भी पता चल जाएगा कि हाँ, आपने स्टेप्स उठाए थे, आपने कोशिश की थी अपने गृहस्थ जीवन को बचाने के लिए। और इसी तरह से बहुत सारी ऐसी बातें भी इस वीडियो के माध्यम से सामने निकल करके आ जाएंगी कि दूसरा पक्ष आपके साथ किस तरह से बदतमीज़ी कर रहा है या गाली गलौज कर रहा है। तो ये जो वीडियो है बहुत आपको सहायक सिद्ध हो सकता है सबूत के तौर पर। इसी तरह से जब भी दूसरा पक्ष आपके साथ किसी भी तरह की बदतमीज़ी कर रहा है, गाली गलौज कर रहा है, धक्के मुक्की कर रहा है या आपको घर में अंदर नहीं आने दे रहा है, तो वहाँ पर भी आप कोशिश करें कि ऑडियो या वीडियो के माध्यम से आप इन सभी चीज़ों को रिकॉर्ड कर लें, जिनको आप बाद में सबूत के तौर पर कोर्ट में पेश कर सकते हैं। और इसी तरह से अगर आपके साथ मारपीट हुई है, खून खराबा हुआ है, खून निकला है, हड्डी टूटी है, दांत टूटा है या इसी तरह के आपके शरीर पर कोई क्षति हुई है, तो चोट लगने के बाद जब आप अस्पताल में जाती हैं और अस्पताल में जाकर के आपका जो भी डॉक्टरी होती है, जो भी आपकी दवाइयाँ लिखी जाती हैं, जो भी आपके टेस्ट होते हैं, ये सभी जो चीज़ें हैं ये आपने सहेज करके रखनी है और कोशिश ज़्यादा से ज़्यादा ये करनी है कि आपको अगर किसी भी तरह की शारीरिक हानि हुई है तो आप किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में ना जा कर के आप सरकारी अस्पताल में जाएं ताकि उस एमएलसी को आप सबूत के तौर पर बाद में कोर्ट में पेश कर सकें। इसी तरह से बहुत बार ऐसी स्थितियां भी आती हैं कि आपको बाहरी चोट तो नहीं लगी है, लेकिन आपके ससुराल पक्ष ने आपके साथ इतनी ज़्यादा बदतमीज़ियाँ की हैं, गाली गलौज किए हैं, लेकिन आपके पास कोई भी ना तो ऑडियो बन पाया, ना कोई वीडियो बन पाया और ना क्योंकि चोट लगी तो ना कोई एमएलसी हो पाई। तो ऐसी स्थिति में आप जो सौ नंबर पर फ़ोन करती हैं उसका रिकॉर्ड आप हमेशा अपने साथ रख सकती हैं, जिसको आप सबूत के तौर पर बाद में कोर्ट में पेश कर सकती हैं। और इसी तरह से अगर आपने किसी और संस्था को या किसी और भी आ, अथॉरिटी को अगर आपने बुलाया है, चाहे वो दिल्ली महिला आयोग हो या वो 181 पर आपने फ़ोन किया हो, तो ये भी जो चीज़ें हैं, ये भी जो सबूत हैं, इनको आप समय आने पर कोर्ट में पेश कर सकती हैं। और इसी तरह से जब आप थाने में जाती हैं और लिखित में अपनी कंप्लेंट देती हैं, जिसकी रिसीविंग आप अपने पास रख लिया करती हैं, ये सारी की सारी जो कंप्लेंट्स हैं इनको भी आप सबूत के तौर पर कोर्ट में पेश कर सकते हैं। इसी के साथ साथ बहुत बार ये भी देखा गया है कि कई बार जब आपके बीच में बहुत ज़्यादा आवेश होता है पति और पत्नी के बीच में, तो आप लोग कुछ उल जलूल अपनी मनमर्जी के जिस डॉक्यूमेंट्स, ऐसे एफिडेविट्स, ऐसे समझौता पत्र पर साइन कर लिया करते हैं दोनों पक्ष विटनेसेस के साथ, जिसमें आप कहीं ना कहीं अपनी गलती मान रहे होते हैं या दूसरा पक्ष अपनी गलती को मान रहा होता है और भविष्य में उसको दोबारा से ना दोहराने की बात कर रहा होता है, तो ये भी सबूत आप कोर्ट में अपना केस दायर करने से पहले तैयार कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप पति हैं तो आपको अपने पास कौन-कौन से सबूत और इकट्ठे कर लेने होंगे ताकि समय आने पर जब आपकी पत्नी आप पर दबाव डालने के लिए झूठे केस करे तो आप अपने बचाव में उन सभी सबूतों को ले जा कर के पेश कर सकें। इसके लिए मैं अगले वीडियो में आपके साथ चर्चा करने वाली हूँ। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरे आज के इस वीडियो के माध्यम से भी भली भांति ये बात पता चल गई होगी कि अगर आप कोर्ट के अंदर घरेलू हिंसा का केस या दहेज का केस या 125 का केस या सेक्शन 9 या तलाक का, यानी कि आप अपने पति के ऊपर किसी भी तरह का कोई भी केस दायर करने जा रही हैं, तो उस केस को दायर करने से पहले आपको किस तरह से होमवर्क कर लेना होगा और कौन-कौन से सबूत ऐसे हैं जिन पर आपको पहले से ही विचार विमर्श करके अपने केस को मजबूत बनाने के लिए तैयार कर लेना होगा। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.